जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई आ गई। जी हाँ दोस्तों, बहुत दिनों से इंतजार था मुझे भी और आपको भी इस समय का, इस कोर्स का। बहुत से कॉल्स आ रहे थे मेरे, बहुत से हमारे स्टूडेंट्स थे, बहुत से मेरे बायर्स थे और जो मेरे साथ रीसेलर जुड़े हुए हैं कि क्रिस्टल के बारे में जानने के लिए। बहुत से स्टूडेंट जुड़े हमारे साथ में, हमारे ग्रुप के अंदर, जो क्रिस्टल के बारे में जानना चाह रहे थे। तो दोस्तों आप सबके लिए मैं लेकर आ रहा हूँ और बहुत मुश्किल से समय निकाला है ये वीडियो बनाने का और इस कोर्स को लाने का। एक लंबा कोर्स हो जाएगा इस बार हमारा और इतना समय निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। गॉड ग्रेस है और आप लोगों की ब्लेसिंग से, आप लोगों की दुआएं, आप लोगों का साथ है कि काम इतना बढ़ गया है कि इतनी क्लासेज होती हैं, उन सबको मेंटेन करना, प्लस मेरा अपना क्रिस्टल का बिजनेस भी है उसको भी देखना, और उसके साथ साथ आ, मुझे खुद पूरा एक दस बारह पंद्रह दिन का एक कोर्स लेकर आना आपके लिए थोड़ा सा समय जरूर लगेगा। और ज़रूर मैं एक से एक बारीक चीज़ें इसमें मैं आपको कोर्स में बताऊंगा जो आपको कहीं नहीं मिली होगी। मेरा पढ़ाने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट है लोगों से। और मेरे गुरु श्री गजानन जी का तो ये मानना है कि जितना बांटोगे उतना बढ़ेगा, और यही यही थीम, यही मकसद मैंने अपनी लाइफ के अंदर लिया कि जितना बांटोगे वो बढ़ेगा। नेगेटिव चीज़ों पे हम नहीं जाते, हम सीधा पॉजिटिव पे सोचते हैं और तभी आज हमने इतना ग्रो किया है। तो सर ये मेरा लगभग ग्यारहवां बैच होगा और हम ऑलरेडी दस बैच हम ऑलरेडी दे चुके हैं, सिखा चुके हैं पिछले दो साल के अंदर। बहुत से स्टूडेंट्स सीख के निकले हैं और ज़बरदस्त रिस्पांस रहा है उनका। बहुत से लोगों ने बहुत बेनिफिट उठाया है, बहुत सी चीज़ें क्रिस्टल थ्रू मैनिफेस्ट की हैं, बहुत से लोगों का बिजनेस बन गया है क्रिस्टल, बिकॉज मैंने भी कहीं से सीखा और मैं धन्यवाद करता हूं उनका जहां से मैंने सीखा। लेकिन उस सीखने के बाद मेरा एक्सपेरिमेंट्स बहुत रहे, मैंने बहुत इसमें रिसर्च किया और जब मैंने ये देखा कि क्रिस्टल एक ऐसी चीज़ है अकल्ट साइंस के अंदर, चाहे वो न्यूमरोलॉजी हो, एस्ट्रोलॉजी हो, टैरो कार्ड हो, या कोई भी रेमेडी हो। और इवन मैं रेकी ग्रैंड मास्टर हूँ, रेकी में तो मैंने पहले भी बताया कि चोली दामन का साथ है क्रिस्टल्स का। क्रिस्टल हमारी एनर्जी को इनहेंस करते हैं। जब मैंने ये पाया कि क्रिस्टल एक ऐसी चीज़ है जो हर मॉडलिटी में यूज़ करती है और हम ऑकल्ट में ऑलरेडी आ चुके हैं, बीइंग ए बिजनेसमैन माइंड चला और मैंने क्रिस्टल में हाथ डाला और आज जिंगा लाला कहते हैं ऑल ओवर इंडिया मेरी सप्लाई है। और ये बड़ा कैसे? बिकॉज हमने नॉलेज ली, हमने सीखा, प्रॉपर सीखा। बहुत से लोग होते हैं कि यूट्यूब पे देख लिया और यूट्यूब पे थोड़ी बहुत नॉलेज ले लेते हैं और लव के लिए, रिलेशन के लिए आप रोज़ क्वार्ट्ज ले लीजिए, प्रोटेक्शन के लिए आप ब्लैक टर्मोलिन ले लीजिए, या आप पैसा चाहिए तो आप ये ले लीजिए, फलां ले लीजिए, रमा ले लीजिए। तो अभी यूट्यूब देखकर लोगों को बताने लग गए, सजेशन करने लग गए। ये बहुत खतरनाक तो नहीं कह सकते बिकॉज क्रिस्टल कभी भी साइड इफेक्ट नहीं देते, लेकिन असर भी नहीं करते। जड़ को उनको जानना पड़ता है, समझना पड़ता है, उस क्रिस्टल को कैसे यूज करना है वो पता करना पड़ता है। कहते हैं ना, गुरु बिना ज्ञान नहीं होता। तो क्रिस्टल का एक बार सीखिए जरूर। अगर आपने नॉलेज हो गई है, किस भी पूरी तरीके से नॉलेज हो गई, लेकिन एक प्रॉपर तरीके से सीखिए जरूर।
और मैंने प्रोफेशन बनाया क्रिस्टल सीखने के बाद, हो सकता है आपका प्रोफेशन बन जाए और लाखों रुपए आप भी हमारी तरह कमाएं, ठीक है। तो अगर आप सिस्टमेटिकली सीखेंगे, बेसिक सीखेंगे, एडवांस सीखेंगे। बेसिक का मतलब ये नहीं है कि हम क्रिस्टल का A to Z A B C D सिखाएंगे। ए बी सी डी से लेकर बहुत कुछ BASIC COURSE में भी आ जाएगा। और उसका बेसिक करने के बाद भी लोग अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट करने लग गए थे। और उसके बाद आप एडवांस ऐड करोगे तो एडवांस करने के बाद आप एक अच्छे हीलर बन जाओगे। और Adhyatmraj एक सर्टिफाइड इंस्टीट्यूशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से सर्टिफाइड है, तो आपको एक Certificate भी मिलेगा Adhyatmraj से क्रिस्टल का कोर्स करने पे, पूरा एडवांस करने पे। और कोर्स करने के बाद आप हीलिंग के साथ साथ ये अपना पार्ट टाइम बिजनेस बना सकते हैं। और बहुत सारे रीसेलर्स जुड़े हैं मेरे साथ में कि जो पार्ट टाइम बिजनेस कर रहे हैं। दोस्तों सच बताऊं कि मैंने भी जब मैं सबसे पहले मैंने रेकी सीखी, पता ही है आप लोगों को जो मुझे पहले सुनते रहे हैं, और उसके बाद न्यूमरोलॉजी सीखी। जब क्रिस्टल के बाद हाथ डाला तो मैंने भी एक एक दो दो ब्रेसलेट से काम शुरू किया, पार्ट टाइम काम शुरू किया। मैं एक ऑलरेडी बिजनेस मैन था, 25 साल से, लाइन मेरी बिल्कुल डिफरेंट थी। और अब मैंने सारा बाइंड अप करके मैं केवल मेरा ध्यान केवल केवल एंड केवल और अकल साइंस की तरफ है। तो ये बारीकियां आप सीख लोगे, समझ लोगे, आप अपने साथ एड ऑन कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप भी मेरी तरफ छोड़ के सारा को इसी बिजनेस में आ जाओ, धीरे धीरे बढ़ेगा हर चीज़ ना, धीरे धीरे ग्रो करने में अगर आप ग्रो करेंगे तो बहुत जड़ पकड़ लेगी। एकदम आपने सब कुछ छोड़ के इस बिजनेस में आ गए, अगर नहीं सूट किया आपको या नहीं चला आपका तो थोड़ा सा दुखता है दिल। तो slow and steady wins the race वाला कहानी मेरे साथ हुई है। मैंने धीरे धीरे काम शुरू किया। आज ऊपर वाले की कृपा है, आप लोगों के ब्लेसिंग्स हैं, आप लोगों का साथ है और हर चीज़ फ्लोरिश हो रही है मेरी लाइफ के अंदर। तो लेकिन मैं इस ज्ञान को अगर मैं अंदर ही दबा लूँ और मैं ये चाहूँ कि मैं ही सीखूँ और मैं ही काम करूँ और लोगों को ना सिखाऊँ, तो कहते हैं ना, शक्तियाँ दबा के कभी भी ग्रो नहीं करती। शक्ति और पैसा या ज्ञान और पैसा अगर हम तिजोरी में बंद कर दें तो वो फैलेगा नहीं, बड़ा नहीं होगा, ज़्यादा नहीं होगा। आज हमने इतना कुछ सीखा बिकॉज हमने बांटा तो हमने सीखा। अगर हम पैसे को तिजोरी में रख दें तो उसकी भी वैल्यू कम होती रहती है। ऐसे ही पैसे की तरह अब हमें ज्ञान को भी लोगों में बांटना चाहिए, उसको उसके रिसाइकल करना चाहिए, तभी जाके ये आगे चलेगा। क्योंकि हम ज्ञान को अगर दबा के बैठ गए तो ज्ञान संकुचित हो जाएगा, उसी मात्रा में हमारे बॉडी में रहेगा और हो सकता है धीरे धीरे वो कम होता रहे। जितना ज़्यादा हम बातें करेंगे, जितना ज़्यादा हम लोगों को बताएंगे, उतना ही हमारा ज्ञान बढ़ता जाएगा। ये मेरा सेल्फ एक्सपीरियंस है, आप लोग भी करके देख सकते हैं और जो मैंने पाया तो मैं चाहूँगा कि आप भी पाएँ। यही फ़र्क है कि बाकी दुनिया में, बाहरी दुनिया में और अकल साइंस की दुनिया में। अब मैं बाकियों का नहीं जानता, लेकिन मेरे साथ यही है कि मैं चाहता हूँ कि अगर मैंने ग्रो किया है तो आप लोग भी ग्रो करें। और ये हमने सीखा कहाँ से? कहते हैं ना कि हर आदमी सीख कर नहीं आता ऊपर से, कहीं ना कहीं संस्कार होते हैं अपने पेरेंट्स के, अपने माँ बाप के संस्कार होते हैं। और ये जो संस्कार अकल के दिए मेरे को, मेरे गुरुजी ने दिए, गुरु श्री गजानन जी, उनका भी मकसद यही रहता है कि बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, ज्ञान बांटते चलो, जितना बांटोगे उतना बढ़ेगा। बहुत बड़ा सपना है उनका और उस सपने में हम आपके साथ हैं।
और अगर आप लोग हमारे साथ आते हैं तो हम सबका एक सपना होगा कि एक बहुत बड़ा ग्रो करना, अपने आप को लोगों का ऑकल्ट साइंस के प्रति जागरूक कराना और बेनिफिट लेना। क्रिस्टल लाइफ में बहुत तरीके से काम आएंगे और हर तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास। क्वेश्चंस चार पांच तरीके होते हैं, जैसे लव के लिए, रिलेशन के लिए, हस्बैंड वाइफ की नहीं बनती, पड़ोसियों की आपस में नहीं बनती, अगर ऑफिस में है तो ऑफिस में स्टाफ के साथ नहीं बनती या बॉस के साथ नहीं बनती, और प्रोटेक्शन, किसी की बुरी नज़र हमें लग जाती है, किसी ने हमारे ऊपर काला जादू कर दिया, इस तरीके के क्वेश्चन, नेगेटिव एनर्जी हमारे घर में, इस तरीके से क्वेश्चन हमारे पास आते हैं। और एक बहुत ही मेन क्वेश्चन लोगों का होता है कि पैसा, पैसा बहुत बड़ी चीज़ है दुनिया में, पैसे के बिना कहते ना कुछ भी नहीं है। पैसा सब कुछ नहीं है, लेकिन बहुत कुछ लाइफ के अंदर 95% लाइफ में पैसे का बहुत वर्चस्व है हमारी लाइफ में, ये कह सकते हैं। तो पैसे को कैसे अट्रैक्ट करना है इसका भी तरीका है, कौन सा स्टोन हमें लेना है, कैसे किस तरीके से रखना है। अब स्टोन का मतलब ये नहीं कोई चाहे छुटपुट स्टोन रख लिया अपनी जेब के अंदर रख लिया आप करोड़पति बन जाएंगे, नहीं, ये तरीका होता है, उस तरीकों को कैसे यूज करना है, ठीक है। और एक होता है हेल्थ, एक प्रॉब्लम बड़ा हेल्थ क्या आती है, पैसा भी है, सब कुछ है, रिलेशन भी है, हेल्थ अच्छी नहीं है, है बीपी है, चालीस साल की उम्र में लोगों को बीपी, शुगर, हार्ट अटैक पड़ने लग गए हैं, तो उसको क्रिस्टल्स पहन के उसको कैसे हम दूर करें। प्यार, पैसा, रिलेशन, प्रोटेक्शन, ये चार पांच तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन क्रिस्टल्स हजारों तरह के क्रिस्टल्स हैं हमारी इस दुनिया के अंदर, और कौन सा क्रिस्टल किस काम आता है, दो चार दस बीस पचास क्रिस्टल के बारे में हर आदमी धीरे धीरे करके जान लेता है। सारे क्रिस्टल की नॉलेज होना बहुत ही मुश्किल है। तो हम आपको इस कोर्स के अंदर ऐसे ऐसे क्रिस्टल्स के बारे में बताएंगे जिसमें आपकी लगभग लगभग सारी ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी। आप खुद भी यूज़ कर सकते हैं, लोगों को भी सजेस्ट करके उनका भी बेनिफिट दे सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं कि हम इस कोर्स में क्या सिखाएंगे, किस तरीके से सिखाएंगे, क्या हमारे तरीका होगा पढ़ाने का इस बार का, क्योंकि अभी तक जो हम कोर्स लेते थे वो व्हाट्सएप प्लस जूम दोनों को मिक्स करके लेते थे, लेकिन इस बार टोटली हम लाइव क्लासेस लेंगे। और इस बार मैंने थोड़ा सा ट्रेंड चेंज कर दिया है, मैं आपको लाइव स्टोन दिखाऊंगा, because अभी तक जितने भी हीलर्स क्लासेस लेते हैं, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा किसी के बारे में, लेकिन मैंने कई हीलर्स की क्लासेस देखी है, वो गूगल पे फ़ोटो दिखा देते हैं या अपने को यूट्यूब पे फ़ोटो दिखा देंगे या बता देंगे कि इस कलर का होता है। मैं आपको लाइव वो स्टोन दिखाने की पूरी कोशिश करूँगा, because मैं आपको जो भी क्लासेस लूँगा आपके अपने ऑफिस से लूँगा, और मेरे ऑफिस में बहुत तरह के स्टोन्स है, because मेरा बिजनेस ही ये प्रॉपर ये है। मैं आपको चीज़ कैसी है, कैसे इसको यूज़ करनी है वो मैं बताऊँगा। तो ये चीज़ें आपको कहीं और सीखने को शायद ना मिले, और अगर मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप भी अगर आगे सिखाएंगे तो आप भी मेरे तरीके से अगर सिखाते हैं लोगों को तो आपका भी नाम होगा और सम्मान होगा।
तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी सीखें और ये ही चीज़ आप लोगों को सिखाने में लगाएं। 135 करोड़ जनसंख्या है, मेरा कोई कंपटीटर नहीं है लाइफ के अंदर, मैं किसी को अपना कंपटीटर नहीं मानता कि मैं चाहता हूँ कि मेरे स्टूडेंट आगे बढ़ के काम करें। हमारे गुरुजी भी कहते हैं गुरु पे मत लटक, खुद गुरु बनना जान। तो मैं भी ये कहूँगा कि मेरे स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट मेरे पिछले 10 बैच में अभी तक मुझसे क्रिस्टल सीख चुके हैं, इसको यूज़ करें और कोर्सेज लोगों को सिखाएं। और अगर मेरी हेल्प होती है, अगर मेरी ज़रूरत पड़ती है आपको कभी भी, तो मैं हमेशा आपके साथ हाजिर हूँ। इस कोर्स में हम आपको पूरी बारीकियां सिखाएंगे क्रिस्टल कैसे बढ़ता है, पैदा होता है क्रिस्टल। जी हाँ, क्रिस्टल ऐसा नहीं है कि भगवान ने ऊपर से टपका दिया या चंद्रमा से या किसी भी ग्रह से कोई पत्थर आया वो क्रिस्टल बन गया। क्रिस्टल जमीन में पैदा होता है, जमीन में ग्रो करता है, बढ़ता है धीरे धीरे। और कुछ क्रिस्टल्स ऐसे होते हैं एक दूसरे पर चढ़ जाते हैं, जिसको हम क्लस्टर्स बोलते हैं। क्लस्टर क्या होते हैं, पेंसिल्स क्या होती है, पिरामिड्स क्या होती है, बॉल्स क्या होती हैं, इनका क्या प्रकार है, इनका यूज़ क्या है, रफ कैसे यूज़ करते हैं। और इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको नहीं पता लगा सकते, वो मैं आपको वो बारीकियाँ बताऊंगा पता लगाने के, क्योंकि कहते हैं ना कि भगवान के साथ भी धोखा हो जाता है, मंदिर में भी धोखा हो जाता है, मंदिर में भी चोरी हो जाती है। तो क्रिस्टल क्या चीज़ है? जी अब दोस्तों, क्रिस्टल बहुत ही डुप्लीकेट भी आते हैं। जेमस्टोन और क्रिस्टल में क्या फ़र्क है, जेमस्टोन वो भी मैं बारीकी आपको बताऊंगा। जेमस्टोन एक बहुत हाई डेंसिटी वाइब्रेशन वाले स्टोन होते हैं और जेमस्टोन थोड़े कम होते हैं, उनके सब्स्टिट्यूट कह लें। लेकिन इतना सस्ता होने के बाद भी इसमें डुप्लीकेसी होती है, इसमें डाई भी किया जाता है, इसको आ, मतलब सिंथेटिक बना के भी आगे बेचा जाता है। वो भी बारीक है, जितनी मैं जानता हूँ उतनी मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूँगा, पूरा अवेयर कराऊंगा। बिकॉज मैं भी जब आया था, मैंने सीखा था तो मुझे भी नहीं पता था, काम करते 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 एक्सपीरियंस करते करते आता है। लेकिन मैं उस सारे एक्सपीरियंस का एक निचोड़ बना के ना वो आपको कहते हैं ना पिला दूंगा। आप पता लगा सकते हैं कौन सा क्रिस्टल कैसा है असली, बाकी एक्सपेरिमेंट करके धीरे धीरे आपको यूज़ कर करके आएगा। और बिकॉज मेरे जितने भी सप्लायर्स हैं, क्योंकि मैं भी क्रिस्टल ऐसा नहीं है ज़मीन से खोद के लेकर आता हूँ, मैं बनाता हूँ उनको। मेरे जितने भी सप्लायर हैं और मेरे नीचे एक या दो लोग हैं, मैं डायरेक्ट वहाँ से मंगवाता हूँ, फैक्ट्री में मेरा माल बनता है। तो उस उनको पूरी इंस्ट्रक्शन है कि मेरे पास कोई भी सिंथेटिक या कोई भी डाइड माल नहीं आएगा, पूरी इंस्ट्रक्शन है, वो पहले बता देते हैं। और मैंने भी सीखा धीरे धीरे करके उन्हीं से ही है। उन्होंने बताया ये सिंथेटिक है, ये डाइड है और इसमें ये फ़र्क होता है, इसमें ये फ़र्क होता है, ये इंडिया का है, ये अलग अलग कंट्री का है। ऐसा नहीं है कि सारे क्रिस्टल इंडिया के होते हैं या सारे बाहर के होते हैं, या इंडिया के क्रिस्टल्स इंडिया में भी पाए जाते हैं तो वो अच्छे नहीं होंगे। अलग अलग जगह के, ऑल ओवर वर्ल्ड की अलग अलग जगह के एमेथिस्ट, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, इंडिया में बहुत पाया जाता है, बहुत ही कॉमन है, बहुत ही कॉमन स्टोन है, लेकिन बहुत ही बेनिफिशियल है। तो हर कंट्री का अलग अलग कलर होगा, ब्राज़ील का लो, अफ्रीका का लो, इंडिया में निकला, कलर में फ़र्क होगा, लेकिन वाइब्रेशंस उतनी होंगे।
तो ये बारीकियां आपको सिखाई जाएंगी। इस क्रिस्टल का ग्रिड बना के उसको मैनिफेस्ट कैसे किया जा सकता है वो बताएंगे। और सबसे बड़ी बात, क्रिस्टल पूरे रिलेट करते हैं, बिकॉज जब भी हम हीलिंग की बात करते हैं तो हम अपने बॉडी के जो मेन सेवन चक्रास हैं, चक्रास बहुत सारे होते हैं, लेकिन जो मेन सेवन चक्रास हैं उनके बारे में ईच एंड एवरी आपको डिटेल बताई जाएगी। कौन से चक्रा के बैलेंस इनबैलेंस होने से हमारे साथ क्या क्या प्रॉब्लम होती हैं। ये चक्रास की अगर हम बात करते हैं, ये रेकी में बहुत अच्छी तरह समझाया दिया गया होता है। लेकिन फिर भी अगर हम CrystalHealing की बात करते हैं तो वो भी हमें पूरा समझाना पड़ेगा कि कौन सा चक्र के बैलेंस होने से, इनबैलेंस होने से क्या फायदे नुकसान होते हैं, कौन से क्रिस्टल कौन से चक्रा के हिसाब से हमें यूज़ करने चाहिए। पूरी मेडिटेशन हम लोग करेंगे और क्रिस्टल को पकड़ के विदाउट क्रिस्टल विद क्रिस्टल हम लोग वो इनके बीस मंथ की मेडिटेशंस करेंगे। ये पूरा आपको नॉलेज मिलेगी। कौन से क्रिस्टल्स को हम पानी में डाल के पी सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, आ, मेरे आप पिछले वीडियोस देखेंगे अल्कलाइन वाटर बनाना, तो क्रिस्टल को डाल के पानी में कौन से क्रिस्टल को डाल सकते हैं, क्योंकि हर क्रिस्टल को नहीं डाल सकते, वो एक जहर के रूप में भी काम करेगा। तो ये भी आपको समझना पड़ेगा कि मेरी पुरानी वीडियो देखेंगे आपको मिलेगा अल्कलाइन वाटर कैसे बनाएं और क्रिस्टल को, कौन से क्रिस्टल को पानी में डाल के हम लोग उसको पी सकते हैं, कौन से क्रिस्टल हम अपने, कौन से क्रिस्टल का पानी हम अपने पेट्स, अपने जानवरों को पिला सकते हैं। बॉल आपने देखी होगी, बॉल क्या होती है, पिरामिड क्या होता है, इनके यूज़ क्या होता है, इनको कैसे यूज़ करना है, ये हम बताएंगे आपको। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी इस कोर्स के अंदर। और ये कोर्स हमारा दो पार्ट में हमने बांटा हुआ है, बेसिक और एडवांस, जैसे मैंने बताया था। और बेसिक में लगभग पाँच से छः दिन की क्लासेस होंगी और उसके बाद हम एक हफ्ते का गैप रखेंगे जो आप उसको रिवाइज करने के लिए, और एक हफ्ते के बाद हम फिर उसको एडवांस में लेकर आएंगे। तो आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिट रहेगा, क्योंकि पहले थोड़ा सा गैप हो जाता था, अब दोनों कोर्स एक साथ आ रहे हैं कि बेसिक के बाद आप एडवांस करेंगे। और जो लोग बेसिक करते हैं और उसका एक अलग प्राइस होगा, छोटा सा, हमने ज़्यादा प्राइस नहीं रखते, बिल्कुल थोड़ा सा रखा है, और एडवांस होगा उसका प्राइस होगा। अगर आप दोनों कोर्स को इकट्ठे पे करते हैं, इकट्ठे एनर्जी एक्सचेंज देते हैं, तो आपको उसमें डिस्काउंट भी मिलेगा। ये सारा डिटेल आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे सकते हैं, पूरा डिटेल दिया हुआ है आपको कैसे कैसे आपको इसको रजिस्ट्रेशन कराना है, कैसे कैसे इसको पे करना है, और अगर आप दोनों कोर्स का बेनिफिट उठाना चाहते हो तो उसको कैसे बेनिफिट आप उठा सकते हो। तो दोस्तों समय थोड़ा कम रह गया है, बहुत सी तैयारी करनी है, और ये आप लोगों के लिए स्पेशल आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ। और अगर आपको मेरी ये पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी वीडियो अच्छी लगे तो जैसे मैंने पहले बोला था कि इसको लोगों तक बांटना, शेयर करना, जो बांटोगे वो मिलेगा, जितना बांटोगे उतना मिलेगा। धन्यवाद आपके लिए। और जो जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल, वो सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।